नमस्ते दोस्तों, आज हम लेके आए हुए चने दाल की एकदम नई रेसिपी जो एक बार बना लेंगे और खा लेंगे ना तो गाजर का हलवा भी भूल जाएँगे और चाय रसगुल्ले भी भूल जाएँगे। जब भी खाने का मन हो मीठा तो बनाएँगे ये रेसिपी जो एकदम आसान और एकदम मज़ेदार है। तो चलो बनाते हैं। यहाँ पे हमने दाल ले लिया, इसको धो लिया, धो के साफ़ कर लिया और हम इसे कुकर में डाल देंगे। और ये दाल हम लिए डेढ़ सौ ग्राम के आसपास लिया है दाल और साथ में हम उसे ज़्यादा पानी डालेंगे जिससे दाल अच्छे से उबल जाए। साथ में हम थोड़े से घी डालेंगे जिससे कि चिकना रहे, दाल चिपके नहीं, नहीं तो पीसने में दिक्कत होगी। अब हम गैस जलाएंगे और कुकर को चढ़ा देंगे और चार पाँच सीटी आने तक अच्छे से वेट करेंगे। और एक बार ये रेसिपी बना लेंगे ना तो बहुत ही मज़ेदार, बहुत ही आसान रेसिपी है और बच्चे तो खा के खुश हो जाएंगे। बच्चे हो या बड़े, सारे लोग पसंद करते हैं। चूरमा हो या लड्डू, कोई इसके आगे तो सारा कुछ फेल है। तो यहाँ पे हमारा चना दाल उबल चुका है, तो दिखाते हैं हम। एकदम मज़ेदार उबला हुआ है और दाल चिपकी भी नहीं है। तो घी डालने से चिकना हो जाता है जिससे कि दाल चिपकता नहीं है। और एक बार ज़रूर ये रेसिपी बनाएं, बहुत ही मज़ेदार, बहुत ही आसान है। साथ में हम इसे छान लेते हैं दूसरे एक जाली में और इसको थोड़े ठंडे होने देंगे। और एक बार ये रेसिपी ज़रूर बनाएं, ठंडियों में तो इतना मज़ेदार बनता है। सर्दी सर्दी का मौसम है, खाएं पिए खिलाएं सबको। बहुत ही आसान रेसिपी है। अब हम जब तक दाल ठंडा होगा तब तक हम बादाम काट लेते हैं। इसमें और कोई चीज़ नहीं डाल सक डालेंगे हम। आप चाहें तो डाल सकते हैं काजू बादाम वगैरह सारा कुछ। बादाम डाला है हमने, आप चाहे तो काजू भी डाल सकते हैं और भी मावे डाल सकते हैं जिसे और भी स्वादिष्ट बनेगा। यहाँ पे हमने बस बादाम डाला है, यहाँ पे हमने बादाम काट लिया है। अब हम चलते हैं दाल की तरफ, देखते हैं दाल का क्या कंडीशन है। तो यहाँ पे हमारा दाल लगभग ठंडी हो गई है, ज़्यादा ठंडा भी नहीं करना है, नहीं तो दाल पिसेगी नहीं। फिर दाल पिसेगी नहीं तो ये रेसिपी बनेगी कैसे। तो यहाँ पे हम थोड़े थोड़े दाल करके पीस लेंगे और ज़्यादा बारीक नहीं पीसना है, इसको दरदरा ही पीसना है। अब हम हमारी दाल पीस चुकी है, देखो कितना अच्छा मज़ेदार दरदरा पीसा हुआ है ना, तो ज़्यादा नहीं पीसना है। अब हम गैस चलाएंगे और कढ़ाई कढ़ाई रखेंगे गैस पे। साथ में हम थोड़े घी डालेंगे, घी को गर्म होने देंगे। एक बार ये रेसिपी बनाएं, बहुत ही मज़ेदार, बहुत ही आसान है। मेरे घर पे तो मेरी गुड़िया बहुत ही पसंद से खाती है। साथ में हम थोड़े सूजी डालेंगे जिससे कि स्वाद और बढ़ जाए। हमने डेढ़ सौ ग्राम दाल लिया था तो सौ ग्राम के आसपास हम इसमें सूजी डालेंगे और अच्छे से सेक लेंगे जिससे कि इसका कच्चापन निकल जाए। और बहुत ही स्वादिष्ट, बहुत ही आसान रेसिपी है। अब हम पिसी हुई दाल डालेंगे इसमें और चलाते रहेंगे, छोड़ना नहीं है। बीच बीच में चला, बीच बीच में नहीं, उसको छोड़ना ही नहीं है, चलाते रहना, नहीं तो नीचे अगर जल गया तो स्वाद ख़राब हो जाएगा। साथ में हम थोड़ा सा येलो कलर डालेंगे जिससे कि एकदम मज़ेदार दिखे, जो खाने में लाजवाब तो लगता ही है, देखने में भी बहुत ही मज़ेदार दिखे। तो हमने इसमें येलो कलर डाला है, आप चाहे तो कोई और भी कलर डाल सकते हैं। और आप ज़रूर ये रेसिपी बनाएं। यहाँ पे चलाते हुए भून लेंगे बढ़िया से। और यकीन मानिए, अगर ये रेसिपी एक बार घर में बना लिया ना तो सारे लोग बोलेंगे कि यही बनाना, गाजर का हलवा तो खाना भूल जाएंगे, चाहे चूरमा हो या गाजर का हलवा हो या कोई और हलवा हो, भूल जाएंगे। साथ में हम थोड़े से इलायची डालेंगे। यहाँ पे हमने कुटा हुआ इलायची डाला है, आप चाहें तो पिसा हुआ भी डाल सकते हैं। साथ में हम इसकी मेन चीज़ चीनी डालेंगे और चलाते रहेंगे, नहीं तो चीनी जल गई ना तो अच्छा नहीं बनेगा और बिल्कुल ख़राब लगेगा। अब हम थोड़े से बादाम डाल देते जो हमने काट के पहले ही रखा था। अब हम चलाते रहेंगे, छोड़ना नहीं है अभी। और देखने में कितना मज़ेदार दिख रहा है ना। तो हमारा यहाँ पे चने दाल का मीठा बन के तैयार है। आप लोग के यहाँ इसको क्या बोलते हैं? हमारे यहाँ तो चने दाल का मीठा बोलते हैं। और अब हम गैस से नीचे उतार लेंगे और चलाते रहेंगे, नहीं तो कढ़ाई गर्म है और सारा हमारा मेहनत बर्बाद हो जाएगा। हमारे यहाँ पूजा हो या कोई त्यौहार हो, इसे भगवान के लिए, भगवान के भोग के लिए बनाया जाता है। तो यहाँ पे हमारा आज का चने दाल का मीठा बनके तैयार है। बहुत ही मज़ेदार, बहुत ही आसान रेसिपी है। इसे एक बार बनाएं, सबको खिलाएं, बहुत ही मज़ेदार बनता है। साथ में हम कटा हुआ ऊपर से बादाम डालेंगे। और यकीन मानिए, इतना मज़ेदार, इतना टेस्टी है ना कि जो कि देखते ही मन हो रहा है खाने को। तो आप भी बनाओ, खाओ, मज़े करो। मिलते हैं एक नई वीडियो में, जब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।